और यह प्रेंड यह देखें यह टमाटर कप माशा आल्ला टमाटर लगना शुरू हो चुके और यह देखें यह टमाटर यह इभी तो कच्छत माशा आलकूर के यह आस lugन्म हो अन्गे यह आप देख सकते हैं तो आज का विलाग और आज की वीडियो बहुत ही प्यारी और बहुत ही इंट्रस्टेड होने वाली है तो आपने इस वीडियो को मुकम्मल देख रहा है यह जैसा कि आप पीछे देख सकते हैं तो काफी दिन हो गए थे मैं इसको देखने के लिए टाइम ने था मिला तो आज तो मैं आपको सब्सक्राइब दिखाता हूं कौन कौन सी सब्सक्राइब करना है और बहुत ही प्रेंट्स और सामने पोदे लगे हुए हैं यहीं कि मुस्लिफ गिसम के द्रखत लगे हुए हैं वह भी हम आपको दिखाएंगे लेकिन इससे पहले आपने हमारे चैनल को सब् हैं यह देखें आगाव फेंट्स यह देखें इस लगे हुए हैं यह टीर नवटरो बूल गें माशाला और यह पैसे कि यह दिखें में हैं यह देखें थात upgrade माशालहे बढ़ी ग्लावि तर फोस्तों कि दुए प्रामे हुए हूए है नहों इसको प्रयू यह लगाता है तो इस वजह से नीचे गिरने का खथधा होता है 専र पिर इसके साथ तरुबके फ़ेह सकते हैं। और फ्रेंट्स यह देखें इसके साथ ना जो फलिया ना वह भी लगाई हुई है यह आप देख सकते हैं यह यह जो पत्ते हैं यह फलियों के पत्ते हैं यह आप देख सकते हैं इसको भी ना जो अंगूर होता है ना वह भी निकल ना शुरू हो गया है यह देखें यह देखे माशाला के मा चण तो फर्द यह लगा हुए फ़लिया यह देखे ही यह आने वाले दिनों होता है यह यह एक हफ्ते तक यह तियार नहीं जाएंगी तो जाब ये तियार हो जाएंगी तो मैं आपको वह दिखाऊंगा देख सकते हैं कि माशा आलाओ कितने कितने प्यारे हैं अ चरेंगे और देखें यह जो बिंडी तोरी ना यह वो लगा यह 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 थे वह चोटे हैं तो जब बड़ी हो जाएंगे तो फिर इसके साथ भी लगना शुरू हो जाएगी तो यह को दिखाता हूं ओ देखें वह सामने कुछ पौद्धों के साथ बिंडिये लगी हुई है यानिके जो फौल होता है इसके साथ पहले फौल निकलता है तो फिर उसके इसके पास दीख जाते हैं चाहित कि मैं आपको दिखाता हूं यह देख хочं यह तो लगा हुई ठीकना और यह दे रम यह देखी एक कि केले का पोधा लगा हूँ है तसके साथ हैं और पोधे लगे हुए है मुश्ल किसम के यह तो देख सकते हैं इस मां पहलाइना च्प पको भी ठीग है यह फाल्से कश्चे सपालसा है यह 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 अदो यह वह चेंण को अभी कश्चे । तो यह पाक जाते हैं तो इनका कलर जामन का नहीं होता है यह उस तरह की हो जाते हैं और बहुत ही खटे मिठी होते हैं तो जब पाक जाएंगे तो जब उतारूंगा और फिर आपको दिखाऊंगा तो अभी फिरहली कच्छे आप देख रहे हैं हिर देख सकते हैं यह देखें यह जो लीची होती है उसका पोड़ आ यह TOGthen इसके साथ लगी मुधी है यह आप देख सकते हैं उसको दो यह दायती कर अ कर चीजी reality इसके अंदर जो आयरण होता है इसके खाने के बहुत ज्याता है चली ने खाने के बहुत तो अशे अध्यम्य्त इस फिर्था लाइक SHRIP प्राइब जरूर कर दिंए ताकि इस तरह की वीडियो आप तक पहुंचते रहें तो इसको उतार के खा के और दिखाते हैं इस तो फ्रेंट्स यह देखिए आपके सम्ड़े मैं इसको उतारूंगा और खाऊंगा इंचाला बहुत ही मज़ा आने वाला है यह देखिए यह लि मैंने अभी इसको उतार रहा है ठीक है फ्रेंट्स यह आप देख सकते हैं तो अभी आपके सम्ड़े को खा के दिखाता हूं तो जी फ्रेंट्स यह देखिए फ्रेंट्स यह मैंने लीची का जो फालो तब मैंने उतार लिया है तो फ्रेंट्स मुझे नहीं मलूम था कि जो दो जो फ़ल पप्ज जो बिल्कुल तियार हो गया थे वो बड़े बढ़ी आये थे वह उतार के ले गई हैं मैंने मुझे पटा इसको में इसको में जुक्षी ऐसको ख़लता है प्रिच्छा और ने हैं तो तो शोरी मैं अब इसको मैं आपको दिखाऊंगा तो मुझे निता मलूम कि जो पक चुकी है ना जो बड़ी बई आये थे वह आके ले गए थे तो मैं जब नेक्स चैम होंगा फिर मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन कोई बात नहीं चलिए मैं आपको और भी दिखाता हूं और भी बहुत ही कमार के और को बूष रही प्यारी प्यारे ऍटि लगे हूं मैं यह दो फ्रेंट्स यह देखियं का प्यारत लगा हूं शापक फैस के बोड़ा और काफे लंस्फादा यह दिखनी नीचे सी आप देख सकते हैंầnस और यह इसके साथ प्हुश। फोट ये वाला फोट एस जामन का है और वह जामन का अंझीर का पोट यह देखें जामने पोट इसको फंट लगना शुरू हो यह सकते हैं जाया चैसे नहीं जासे एक वाजन जामन पकने शुरू हो जाएंगे तो मैं टकर आब में आपको दिखांगा आप मुझे को मैं तो आप कोमेंट में बता सकते हैं यह बात ओर उसी यासे को किसम होती है इनके इसके इंदर मेल ओर फिमेल होती है तो ये पिर इसके साथ फाल लगता है तो पहले हमने न एक लगाया था तो वो तो नहीं था उवा तो आप यह बढ़े वह इने लगा के ना यह देखिए दो लगाये हुए इकठे फिर माशाला यह देखिए फ्रेंस कितने बढ़े हो चुके हैं तो इनका नाम का तो मुझे य इसको गोडी करनी थी तो वो मुझे याद नहीं सा रहता तो आज आपके सामने में गोडी करके दिखाता हूं यह यह आप देख सकते हैं अब गोडी का असल में मक्सद यह होता है कि जो मठी होती है उसकी सफाइए ठीक है और मठी को नरम किया जाए यहीं कि जड़ी बूटी होती है उनको तलब किया जाए ताके पोद्य की ग्रोथ हो चुके है यह द्रेखे मैं मैं इसकी गोडी कर रहा हूं लाका है तास puta करने से बहुत जाएदाज होता है और जो पोदा प में시면 बहुत ज़लदी बढ़ा होता है और इसके फाल लगाना भाड़ी श्टार्ट हो जाता है यह देखें बस इतनी से गोड़ी होती है और गोड़ी का क्या करना होता है बस जो जड़ी बूटी होती है इस तरह की जो यह जो बूटी होती है उनको सिरफ तलफ करना होता है उनको खतम करना होता है तो आप सामने में कर रहा हूं और अब यह जो दूसरा पहुता है यह पता कि अग्षाइब करने से माशाला पोदा बहुत जल्दी बढ़ा होता है और फाल लगना भी उतनी जल्दी स्टार्ट हो जाता है इसलिए अगर आपके पास भी पोदे हैं यंकार में रखे हुए हैं तो उनको गोडी लाजम कीजिए गोडी करने से आपके पोदे को बहुत ज्यादा फायदा होता है और बहुत जल्दी फल लगना शुरू हो जाता है जाता है कि यह दिखे और आप देख सकते हैं मती को नरम किया और इसके अंदर जो जाड़ी बूटी होती है ना वह सलमें ना यह जो जाड़ी बूटी होती हैं यह लीके जो पोद्य की खुराक होती है वो खुदी इस्तमाल कर लेती है इसलिए इनको जड़ से उखार देना ही बेतर होता है ताकि जो असल खुराक होती है वो पोद्य को मिल सके और पोदा जल्दी करो कर सके और यह आप देख सकते हैं तो फ्रेंज यह देखें यह पता नहीं मेल है यह फीमेल है और यह यह उफरेंज दिखर देखेंओ को अब को प्रेंज हम और में showing that good quarter आधके प्रेंज यह देखिई हैना है लिमू का पोदा लगा हुआ है जाये कूए इसको फूल लगना शुरू हो चुकी है और इसनला दो तीन वीक तक लिमू भी लगना शुरू हो जाएंगे या फुल लगना शुरू हो चुकी है तो फिर लगना शुरू हो जाएंगे यह आप देख सकते हैं ये लिमू एके अब को और पैंसे यह को यह देख है कि इन फॉल्शे का बड़ा क्या लाँ कि सकते हैं के इसका पता यह कितना है यह देख सकते हैं इसके फाल से भी लगे हुए हैं है आपको नेज़िक जाकर दिखाता हूं सिर्ट्व आपने यह पीले कलरें के कच्छ फाल से तो जब यह पorters जाएंगे तो इनका कलर होता है वह जाहरा का जामन का प्रहर नहीं होता है· कि नरिफ खटे Elise साटे हो जाएंगे ना में खुद उतारूंगा और आपको दिखा हूंगा इंसाईलह जरूर दिखांगा अब फिरहाल आप कच्छे देख रहे हैं लेकिन जब नेक्स टाइम आऊँगा अब यह पाकच रहेंगे फिर मैं आपको दिखा के भी दिखाऊंगा और उतार के भी दिखाऊंगा और फ्रेंट्स यह मैं आपको एक और बहुत ही प्यारी चीज़ दिखाने माला हूँ है यह जो बिंडिकाप होता है यहां पर यहां पर हमने जो मर्टर होते हैं उसकी बीज लगाए हुए हैं यह माँ आपको दिखाता हूँ है यह देखें ऐसम यह देखी है हे यह म्यूंदी आप देख सकते हैं यह सारी जो चाहते हुआ है इसी कैनी एक बिंडी का पोदर लगाया हुआ है और एक अपूर का पोदर 질ॡजय गा Еще कुछ तो अब नहीं हुए लेकिन वह भी हो जाएंगी फ्रेंट यह आप देख सकते हैं यह थिस लुझ थे आप है कि अग अधियुक्त इसके अधियुक्त पूर्ट यह देखें यह बिम्त्रकप अधियुक्त इसी तरह इस तरह हमने यह सेक्वेंस वाइज निके तर्तीव से लगाए हुए यह आप देख सकते हैं और फ्रेंट्स यह देखें यहां पर भी नहली जो मठो पहले जो फ्लियों के पोद्रें वह दिखा यह तो फिर मैंने थोटें कर यो पानगा लिए बॉले मत नहीं देंगगा लोगे सकते हैं माशाला आप देख सकते हैं और यह देखें अंदो पंज कम दो हफ्ते लाग जायेंगे सको जो इसकी पत्ते आना उसका साइज बढ़ा होने में तो इंचाला दो तीन विक तक फ़लियां लगना स्टार्ट हो जाएंगी इंचाला यह आप देख सकते हैं तो जी फ्रेंट्स जैसा कि आप देख सकते हैं मैं आपको दिखा रहा हूं ठीक है यह देखें फ्रेंट्स तो आपने वीडियो को छोड़के नहीं जाना वीडियो को मुकंबल देखें आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है चलो मैं आपको और मजीद दिखाता हूं तो जी फ्रेंट्स यह देखें यह सबस मिर्चे लगाई हुए हैं और माशाला अल्ला की फजलो करम से अलहम्दुलिल्ल्ह यह सबस मिर्चे निकलना शुरू हो चुकी है यह आप देख सकते हैं फ्रेंट्स यह मैं आपको अंदर जीक कर दिखाता हूं यह देखें यह फू तो कफी दिन हो गए थे टाइम नहीं था मिला तो आज टाइम मिला तो यह देख सकते हैं कितनी ज्यादा निकल आई हैं माशाला तो फ्रेंट्स मैं आपको दिखाता जाऊंगा तो आपने देखते जाना है ठीक है यह देखें यह सबस मिर्चे लगी हुए हैं और इसको गो डीबी करके दिखाएंगे तो फिर नेक्स्ट जैम जब वो आएंगे फिर आपको दिखाएंगे